कि नमश्कार दोस्तों देखिए सबसे पहले मैं इस वीडियो में आप से कुछन पूछना चाहता हूं कि आप मेंसे ऐसी कितने लोग हैं जो सिर्फ 5-6 दिन के लिए मुझे कमेंट करके जोड़ बताईएगा कि जो मुझे इन्वेश्मेंट के लिए सिर्फ 4-5 दिन के लिए 6 दिन के लिए 10 दिन के लिए आते हैं मैं ऐसा कुछन क्यों कर रहा हूं उसका भी मैं आपको जवाब देता हूं देखिए अब भी आपको पता होगा कि डिसेंट ली पिछले महीने एक एनफो आया था जिसका नाम था मोतिलाल ओस्वाल निफ्टी इंडिया डिफेंस इंडे ठीक है 11 जुलाई को यह जो फंड था यह लिश्ट हुआ अब यह फंड जो है यह माइनस में चल रहे हैं तो आप यह समझिए कि यह फंड जो माइनस में आ गया है तो लोगों के अंदर इतना ज्यादा डर का महल बन गया है कि लोगों ने अगर आप मेरे कमेंट से अक्षि तो नहीं गए ऐसा नहों कि मेरा पैसा ही जीरो हो जाए ऐसे ऐसे कमेंट सा रहे हैं और ऐसे ऐसे मेरे पाद मैसेज और डीम आ रहे हैं तो बताइए ऐसे लोगों का हम क्या कर सकते हैं जो की मीचल फंड के इन्वेस्ट करने के मात्र सिर्फ अभी आप देख लीड़ी ते यहां तारीक को रिष्ट हुआ है और आज 17 तारीक है सिर्फ 6 दिन के अंदर ही उनके अंदर इतना ज्यादा डर मन गया है कि वो इस मीचल फंड से लॉस के अंदर एक्जिट करने की बात कर रहे हैं तो दोस्तों डिटेल में बात करूं कि भीयार यह माइनस में क्यों गया ह है क्या यह माइनस में और जाएगा और क्या आप इसके अंदर पैसा इंवेस्ट करके अच्छे वीडियो देखेगा अपने ज्यादा से जाए लोगों को शेर कीजिगा जिससे कि जो भी ऐसे भाई है जिन्नों ने ऐसे किसी फंड के इंवेस्ट किया है सवाल सिर्फ मोतिला ओस्वाल आप जिए सवाल आप नहिए सवाल ऐसे सारी ब्रॉस का इंवेस्टर्स का है जो चोंग मार्कट मार्किट करते हैं उसके बाद और वह सीीफ्ण oh ठीक है ऐसे सभी लोगों को ये वीडियो जरूर पुझा दीजिएगा दोस्तों बाकि मैं हूँ आपका दोस्त तरुंगोला और स्वाधत कर दो मेरे चैनल दी एक्टिव तरुमी तो देखिए गैरा जुलाई दोजार चौबिस को ये फंड जो था लिश्ट हो गया मार्किट के अंदर पहले ऐसे तीन तारिक को होना था लेकिन तीन तारिक से बढ़ते बढ़ते ग्या तरिक को हो गया लोगों ने शोर मचाया हुआ था कि सरे ये लिश्ट कब होगा लिश्ट कब होगा इतना परिशान थे इसके लिश्ट होने के लिए जब वह लिश्ट हुआ तो मैंने एक वीडियो बनाई जिसके ना मैंने पूचा कि भीया वह किसके लोगों को कितने कितने अनेवी पर मिला है तो अगर आप देखेंगे तो उसके अंदर किसी को 10 रुपे 86 पैसे मिला था कि किसी ने 10 रुपे 50 पैसे भी खएदा था और किसी ने 10 रुपे भी ख़ीदा था मतलाब किसी को अलॉटमेंट 10 रुपे ही थी और बहुत सारे एसे लोग थे जिनको 10 रुपे ही मरवे 10 रुपे ग्राऄची प्राइस कि बात करें सुंव दस रुपे पर इस्ट भूआ था ग्यारा जुलाइग उसके बाद जब इसका इन अवी बात करें ग्यारा जुलाइं के बाद से जब यह लिश्ट हो ़ा मुझे याद है 10 रुपे 80-50 पैसे पर यह पहुंच गया था इसका जो लॉंचिंग प्राइस था वह 11 जुलाई को 11 जुलाई को इसका जो लिश्टिंग प्राइस था वह था करीबन 10 रुपे 80-50 पैसे के आज शबास अगर मैं गलत हूं तो दोस्तों माफ कीजेगा दो-चार पैसे उपनीचे हो जखते हैं ठीक है 10 रुपे 80 पैसे 10 रुपे 80 पैसे के आज पास इसका जो लिश्टिंग प्राइस था वह यह था तो बेरे पास आप यह भी कमेंट देखेंगे लोगों ने कहा कि यह 50,000 रुपे लगाए थे 52,000 रुपे हो गए कोई किया था एक 58 परसेंट के आसपास का इसमें रिटन्स इसने अल्लेडी गेन कर चुका था ठीक है अब अगर बात करें आज 17 जुलाई को 17 जुलाई को जो इसका प्राइज है अभी देखें वह है इसका प्राइज 10 रुपे औरंचस पैसे 10 रुपे औरंचस पैसे है तो आप यह माल गया है मतलब कहने का यह है कि सारे 8 परसेंट का रिटन दिया था उसमें से करीवन 2.5 परसेंट आप माल लिए कि भाई यह माईनस में चला गया तो भी यह भी यह 5 परसेंट माईनस 5 परसेंट प्लस में तब ही तो दोस्तों सबसे पहली बात अगर आप किसी भी मुचल के भाई हैं जो कि उन्होंने 10-10 लाग रुपे 5-5 लाग रुपे लगाए सोची आपने अपने हाड मनी ऐसे फंट्स के अंदर लगाई और उसके बाद सिर्फ 2-3 परसेंट उपर नीचे होने से या एक दिन वह नीचे जाने से आप इतना डर रहे हैं कि आप सोच रहे हैं क के अंदर और एइजिट कर दें तो दोस्तों सबसे बली बाद अगर ऐसा मेंटिलिटी कोई भी भाई रखता है तो देखिए उसके लिए मार्केट नहीं बनी है सबसे बड़े तरीका यह है कि भीया वह एफटी के अंदर इंवेस्ट करें पीपीएफ के अंदर निवेस्ट प्रदाशन के लिए तो देखिए आपको जब मार्केट नीचे जाती है आ आपको उसे भी और आशिक ना सीख नाव एहाएँ आपको से कम से गम आपको पांश साल इसके अंदर बहुत अच्छे अच्छी कोंसे पांश के लिए इस कीज़िगाँ तो अगर सिर्फ दिन के अंदर ही अगर यह दो तिन परसेंट माइनस में गया है और आप लोग गबरा कर ऐसे इससे एक्जिट कर देंगे तो दोस्तों काम नहीं चल पाएगा ठीक है अब बात करते हैं इसके करन्ट सेनेरियो की कि आगे इस फंट का व्यूपाइंट क्या है तो देखिए अभी इसके प्राइच चल ला है वह दस रुपे दस रुपे उलंचस पैसे के असपाच चल रहा है बात कुछ कंप्री ऐसी थी अगर आप देखेंगे तो हमारा जो निफ्टी है या सेंसेक्स है वह भी आप यह माल लिए बिल्कुल बिल्कुल जब क्लोज हु तो जब निफ्टी ने ही आप सोचिए पॉजिटिव रिटरंस नहीं दीए तो इसके अंदर पॉजिटिव रिटरंस कहा आएंगे दूसरी बात आप यह देखिए मैं थोड़ास अपने भाईयों को समझाना चाहता हूं चाहे वो किसी भी फंट के अंदर इन्वेस्ट करते लासे है तो मार्केट के नदर जोब खुलती है तो आप देखिए रोज मार्केट गढ़ती भी है और अपर याय। आपको टेंशन नहीं लेनी है, आप अगर मीचल फंड के देंवेस्ट कर रहे हैं, टो आप उसके साथ जोड़े रहे हैं, लॉंग टम के लिए, अगर आप ने इस फंड के उपर विश्वास कर रहा है, तो देखिए आपका फर्ज बनता है, अगर आप 5 साल लेकर आएं तो आ ही नहीं है जैसी ही इस फंड की ऑफिशल लिश्टिंग आएगी मैं आपके समक्ष वो भी लेकर हाजित हो जाओंगा आपको बिल्कुल भी घबरानी जोद नहीं है दूसरी बात यह फंड भले ही इसका जो अनिविय दस रुपे दीचे चला जाए आठ रुपे चला जाए चीन है चीन को भी कई बिलियन डॉलर्स का आपसे नुकसान हुआ है इस तरीके ते हर जगा पे आप इंडिया को छोड़के किसी भी देश आप वर्ड के किसी भी देश में जाएंगे महाँ पर आपको मैक्सिमम जो है नुकसान होता ही दिखेगा सबकी जो अर्थ व्यवस् मैं आप कुछिक करेंगए उसको चेक करना बंद किजिए आप इन सब चीजों को Fotman करें मैं अगर आप रोज इसको ऊपन करेंगे तो देखेगे इससे आपकी टेंशन बढ़ेगी आपकी टेंशन गटेगी नहीं इस चीज को आप याद रखिएगा है ना तो दोस्तों यह तो रहा मेरा इस प्रंट के बारे में अपना विचा और रही बात यह फंट भविश्य में कैसा प्रफॉर्म करेगा तो देखें बविश्य के अंदर तो बिल्कुल भी नहीं है अब बात करते हैं इसके थोड़े से क्रंट जो इसके फैक्टर्स हैं जो इसके क्रंट वेलिएशन चली है मैं आपको उसके बारे में जानकारी देदू तो जिससे कि आप लोग को थोड़ा सा आइडिया लग जाएगा अभी कि अब यह सके करंट सिनेरियो है क्या लॉंचिंग होने के बाद इसका जो करंट ने वी चल रहा है वह चल रहा है दोस्तों दस और तो पैसे बात करूंग मैं एक फिट एड़े वयक में तो जो इसके रिटन वह करिंद परसेंट पॉजिटिव में करीब फिर पांच परसेंट पॉजिटिव है जब से लॉंच हुए तब से आज तक पांच परसेंट के आज तक उसने पॉजिटिव रिटन दिया है जब से लॉंच हुए ठीक दूसरा अगर इसके बात करेंगे तो देखिए इसके अंदर जो ना के बराबर ही होता है लेकिन इस फंड के अंदर एक्सपेंसर इसी जीरो परसेंट है तो मतला जितना भी आपको रिटन मिलेगा उसके अंदर किसी भी तरीके के चार्ड़िस आपको नहीं देने पड़ेंगे ठीक है ना और बात करें इसके एक्जिट निकाल लेते हैं अगर आप 15 दिन के अंदर ही अपना पैसा निकालेगे तब भी एक परसेंट एक जो लगने वाला है वह भी तो बस यह जो भी आगड़े थे वह मैंने आपका शेर करें साथ में याद रखिएगा अगर आप मार्केट के अंदर इंवेस्ट करने की सोच रह है आपको जो डेली वोर्टं पोडनेकी हेंट हर रहे बीट हें होगिगी क्योंकि इससे आपकर अपके टैंशन देंशन और वह 5% माने सब चला गया माली जी 50-100 नुफसान दिख रहा है उसे तो जो इन्वेस्टर है ना वो अपनी जो टेंशन है वो अपने घरवालों पर निकालता है या अपने घर से बाहर अपने कलीक से अपने रिष्टेदार है उनके उप पर निकालता है तो दोस्तो ऐसा किस उसको सब्सक्राइब करके रिखेंगा बेल का इकन को दमा देदेगा और साथ में अपना प्यार देते रहीगा आज क्या लिए जय हिन दोस्तों